जिन्दगी को उची उड़ान दे रहा है जीबन के हर मुस्किल को आसान कर रहा है हम ये नहीं कहते कि विज्ञान खुदा है पर जिसे खुदा देना सका आखे उसे विज्ञान दे रहा है नमस्कार स्वागत है आप सभी का इस वक्त आप देख रहे हैं आईजोंस न्यूस और मैं हूँ आपके साथ शुभम राज और आज के विसेश कारिक्रम दिवस स्पेसल में हम बात करेंगे राश्टिय विज्ञान दिवस की जी हाँ वही विज्ञान जिसने दुनिया के मुश्किलों को आसान कर दिखाया इंपॉसिबल था जो उसे पॉसिबल कर दिखाया और ऐसा ही कुछ कर दिखाया था देश के महान विज्ञानिक शिभी रमन ने आपको बता दे कि उन्होंने रमन इफेक्ट की खोज से विज्ञान के एक शेतर में देश का नाम फक्र से उचा कर दिया था और तभी से 28 फरवरी को हर साल देश में राश्टिय विज्ञान दिवस मनाया जाता है तो आईए जानते हैं हमारे खास कारिक्रम दिवस इस्पेशल में राश्टिय विज्ञान दिवस का इतिहास क्यूं है ये बेहत खास हर साल 28 फरवरी को देश में राश्टिय विज्ञान दिवस मनाया जाता है इस दिन को मनाने का उदेश लोगों को विज्ञान के ख्षेत्र में नए परयोगों के लिए प्रेरित करना तथा विज्ञान के प्रती आकरसित करना एवं विज्ञान और विज्ञानिक उपलब्धियों को लेकर जागरूख करना है दरसल 28 फरवरी 1928 को देश के महान विज्ञानिक सीवी रमन ने रमन इफेक्ट की खोज की थी इस खोज के सम्मान में 1986 से इस दिन को राष्टिय विज्ञान दिवस के रूप में मनाया जाता है महान भौतिक विज्ञानिक सर चंदर सेखर वेंक्ट रमन की और पारदर्शी पदार्थ से गुजरने पर प्रकाश की किर्णों में आने वाले बदलाव पर की गई इस महतपुर्ण खोज के लिए 1930 में उन्हें भौतिकी के नौबल पुरुषकार से सम्मानित किया गया था वो ये सम्मान पाने बाले भारत ही नहीं बलकि एशिया के पहले विज्ञानिक थे 1954 में भारत सरकार ने उन्हें सर्भोच नागरिक सम्मान भारत रत्न से नबाजा विज्ञान के छात्र आज भी उनसे प्रेरना पाकर नए नए परियोगों के जरिये मानवता की मदद कर रहे हैं यही वो समय था जब भारत विज्ञान के एक शेत्र में दुनिया से कदम से कदम मिला कर चलने के लिए मजबूत इरादों के साथ तयार हो चुका था और इतना ही नहीं आपको बता दे कि इसी आविस्कारी खोज ने विज्ञान के एक शेत्र में देश को नई दशा और दिशा दिखाई और साथ ही विज्ञान के एक शेत्र में भारत को विश्वस्तर पर लाखरा किया और अब तो आलम ऐसा है कि हम हर रोज विज्ञान की मदद से अपने जीवन को सरल और आसान बनाते जा रहे हैं विज्यान सरलता से अपनी स्रिष्टा का परिचे देता जा रहा है और यही वज़ा है कि विज्यान की वज़ा से मानव ने इतनी तरक्की कर ली है कि आज शिक्षा, चिकित्सा, मनुरंजन और ना जाने कितने एक शेत्रों में विज्यान एक बरदान के रूप में मानव कुसी को समझ नहीं पाता है इस दुनिया में उसे चमतकार कहा जाता है आज के खास कारिकरम में फिलहाल इतना ही हम फिर मिलेंगे किसी अगले अपिसोड में तब तक के लिए आप देखते रहिए आईजॉंस न्यूज हमें दीजिये इजाजत बहुत-बहुत धन्यवाद झाल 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 झाल